नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, अपने स्वार्थ के लिए इंसान को किसी दूसरे के साथ गलत नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपके पास गलत ही परिणाम लौटता है। दोस्तों, रूही को इस दुनिया से अग्नि नाहर को पाने के लिए अलग कर देती है। रूही को नाहर से अलग किए बिना वो नाहर को नहीं पा सकती थी, इसीलिए अग्नि रूही को इस दुनिया से हटाने के मकसद से उसे खाई में गिरा देती है, जिसके बाद सभी को लगने लगता है कि रूही इस दुनिया को छोड़ चली जा चुकी है। लेकिन दोस्तों, रूही उस खाई में गिरने से बच चुकी होती है। रूही नीचे गिरते वक्त एक चट्टान के पत्थर को जोर से अपने हाथों वो पकड़ लेती है, जिससे वो पूरी तरह खाई में गिरने से बच जाती है। रूही को लोगों की मदद से बाहर निकाला जाता है, बिना यह पूछे यह कहाँ की लड़की है। रूही को उन अनजान मददगारों द्वारा हॉस्पिटल ले जाया जाता है। रूही का हॉस्पिटल में इलाज चलता है। रूही बिल्कुल सही सलामत ठीक हो जाती है, लेकिन हॉस्पिटल से उसे डिस्चार्ज नहीं किया जाता है। अग्नि यह सोच सोच कर अंदर ही अंदर खुश होती है कि रूही उसके रास्ते का सबसे बड़ा रोड़ा आज साफ हो चुकी है। दोस्तों, रूही बहुत जल्द अग्नि का पर्दाफाश करने सबके सामने आने वाली है। इस बार रूही नाहर को एक एक सच्चाई अग्नि की वो बता देने वाली है। अग्नि किस तरह रूही को इस दुनिया से हटाने की साजिश रची। दोस्तों, अग्नि की सारी सच्चाई सभी लोगों के सामने आ जाती है। नाहर अग्नि की सच्चाई को जानकर बिन कुछ कहे उसे धक्के मारकर घर से बाहर कर देता है। अग्नि अपने स्वार्थ के लिए इस हद तक गिर जाएगी, इस बात की उम्मीद किसी को भी नहीं थी। दोस्तों, अग्नि की आज सारी घटिया सच्चाई सभी के सामने आ चुकी है। नाहर रूही को वापस पाकर इतना खुश होता है, जीतना अपने जीवन में कभी खुश नहीं था। दोस्तों, ये खुशी आप भी महसूस कर सकती हैं। आपका कोई परिवार का सदस्य आपकी नज़रों के सामने यह दुनिया छोड़कर चला जाता है, लेकिन बाद में यह मालूम चलता है कि वो जिंदा हैं, तो आपको कितनी खुशी होगी। दोस्तों, जिस तरह बुराई को हराकर सच्चाई की जीत होती है, वैसे ही आज रूही की जीत हुई। उसकी ईमानदारी सबके सामने आ गई।